RPSC AEN pre offline test series का पेपर 1 सोल्व करेंगे, जो कि सोम टॉस और सर्वे का है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, the kinematic indeterminacy of single bay portal frame fixed at the base is. यहाँ पर सिंगल बे पोर्टल फ्रेम के लिए हमें काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले ये देखा जाएगा कि सिंगल बे पोर्टल फ्रेम होता क्या है। तो सिंगल बे पोर्टल फ्रेम दो कॉलम के बीच में रिजिडली सपोर्टेड बीम होगा और यहाँ पर कॉलम के बेस को फिक्स दिया हुआ गया है, मतलब कॉलम जिस सपोर्ट से कनेक्टेड है वो हमारा फिक्स सपोर्ट है। Then अब देखा जाएगा काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी क्या होती है। काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी किसी भी फ्रेम के जॉइंट्स पर अवेलेबल डिग्री ऑफ फ्रीडम या अनरिस्ट्रेंड डिफॉर्मेशंस होता है। तो हमारे किसी रिजिड फ्रेम के एवरी जॉइंट पर तीन टाइप्स ऑफ डिफॉर्मेशंस आते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर कैंटिलीवर ड्रॉ करता हूँ, अगर इसमें दो जॉइंट है, एक जॉइंट जिस पे फिक्स सपोर्ट और एक जॉइंट फ्री है। तो जो फ्री जॉइंट है यहाँ पर three type of deformations available होंगे, delta X, delta Y and theta Z। तो फिर किसी भी रिजिड जॉइंटेड फ्रेम के एवरी जॉइंट पर तीन टाइप ऑफ डिफॉर्मेशन अवेलेबल हैं। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि अगर नंबर ऑफ जॉइंट्स हमारे पास जे हैं तो टोटल नंबर ऑफ डिफॉर्मेशंस हो जाएंगे हमारे पास 3j। अब उन्हीं जॉइंट्स पर डिफॉर्मेशन नहीं आएंगे जिन पर रिएक्शंस डेवलप हो रही है, और वो वाले जॉइंट होंगे हमारे सपोर्टेड जॉइंट। गिवन क्वेश्चन में हमारे दो सपोर्ट है और दोनों सपोर्ट हमारे फिक्स्ड है। फिक्स सपोर्ट पर तीन टाइप के रिएक्शंस डेवलप होते हैं, R Y, R X and M Z। इसी टाइप से यहाँ पर भी तीन टाइप ऑफ रिएक्शंस डेवलप होंगे। तो टोटल नंबर ऑफ डिफॉर्मेशंस में से हम जितने नंबर ऑफ रिएक्शंस डेवलप हो रहे हैं उनको माइनस कर देंगे तो हमारे पास अनरिस्ट्रेन्ड डिफॉर्मेशंस आ जाएंगे, और वो हमारा होता है डिग्री ऑफ काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी। यहाँ पर अगर हम डीके के लिए देखें तो नंबर ऑफ जॉइंट्स है हमारे 1 2 3 4, 4 into 3 minus number of reactions हो जाएंगे हमारे पास 3 + 3 6, 12 - 6 is equal to 6। अब 6 वाला कोई भी ऑप्शन में मैच नहीं हो रहा है, तो कई बार क्वेश्चन में ऐसा होगा कि मेंबर्स are axially rigid के हिसाब से आपको ऑप्शंस मिलेंगे और वो क्वेश्चन में गिवन नहीं होगा। मेंबर are axially rigid का मतलब यह है कि मेंबर्स में एक्सियल डिफॉर्मेशंस नहीं आएंगे, और मेंबर में एक्सियल डिफॉर्मेशन नहीं आएंगे तो एक मेंबर का एक एक्सियल डिफॉर्मेशन है। तो यहाँ पर जितने नंबर ऑफ मेंबर्स है उतने एक्सियल डिफॉर्मेशंस को हटाने के बाद में जो डिफॉर्मेशंस हमारे पास बचेंगे वो होगी हमारी काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी। तो यहाँ पर नंबर ऑफ मेंबर है हमारे पास 3, तो 6 - 3 is equal to 3, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी।
Next question है हमारा, identify the correct deflection diagram corresponding to the loading in the plane frame shown below. Plane frame को देखने के बाद में हमें पता चलता है कि जो AB वाला मेंबर है <clears throat> उसमें कोई बेंडिंग मोमेंट नहीं आएगा, क्योंकि गिवन फ्रेम में कोई हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स नहीं लगा हुआ है, तो उसके कारण ए सपोर्ट पर कोई हॉरिजॉन्टल रिएक्शन डेवलप नहीं होगी और हॉरिजॉन्टल रिएक्शन डेवलप नहीं होगी तो AB member में कोई बेंडिंग मोमेंट नहीं आएगा। तो चारों ऑप्शन में से अगर हमें देखें तो डी वाला ही एक ऐसा ऑप्शन है जिसके AB member पर कोई बेंडिंग मोमेंट नहीं आ रहा है। सेकंड चीज़ ये है कि जब BC वाले मेंबर पर फोर्स लग रहा है उसके कारण B वाले पॉइंट पर मोमेंट जनरेट होगा और वो AB वाले मेंबर को आगे की तरफ डिफ्लेक्ट करेगा। आगे की तरफ डिफ्लेक्ट होने पर C वाला जॉइंट जो कि रोलर सपोर्ट है, रोलर सपोर्ट पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई रिस्ट्रेंट नहीं दिया हुआ है, इस कारण से C वाला सपोर्ट आगे की तरफ बढ़ जाएगा। तो हमारा डिफ्लेक्टेड शेप इस फिनोमिना से सिर्फ डी वाले ऑप्शन में ही मैच हो रहा है, तो हमारा आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ratio of the length and depth of a simply supported rectangular beam which experiences maximum bending stress equal to tensile stress due to same load at its midspan. Question में गिवन है कि किसी भी सिंपली सपोर्टेड बीम के मिड में अगर कोई कंसंट्रेटेड लोड लगा हुआ है और उसकी वजह से generated maximum bending stress same load अगर बीम में एक्सियल डायरेक्शन में लग जाए उसकी वजह से जनरेटेड डायरेक्ट स्ट्रेसेस के इक्वल होगा। तो हमें फाइंड आउट करना है लेंथ और डेप्थ का रेशियो क्या होगा। तो सबसे पहले हम बेंडिंग स्ट्रेसेस फाइंड आउट करेंगे। तो सिंपली सपोर्टेड बीम के मिड पर कंसंट्रेटेड लोड लगाने के कारण मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू होती है PL/4। And bending stresses की वैल्यू अगर हमको फाइंड आउट करनी है तो बेंडिंग स्ट्रेसेस को फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास बेंडिंग फॉर्मूला है जो कि M upon I, F upon Y and E upon R है। यहाँ पर F bending stress है, Y neutral axis से फाइबर की डिस्टेंस है, M हमारा बेंडिंग मोमेंट है और I है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो हम इनिशियल दो को यूज़ लेकर maximum bending stresses find out करेंगे। तो F is equal to MI upon Y। Bending stresses को मैक्सिमम करने के लिए मोमेंट को मैक्सिमम होना पड़ेगा और Y की वैल्यू मैक्सिमम होगी। तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू है PL/4। Y की मैक्सिमम वैल्यू होगी न्यूट्रल एक्सिस से एक्सट्रीम फाइबर की मैक्सिमम डिस्टेंस होगी किसी रेक्टेंगुलर बीम के केस में d/2, क्योंकि न्यूट्रल एक्सिस सेंट्रोइड पर लाई करती है। तो इसको सब सोल्व करने के बाद हमारे पास मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेसेस की वैल्यू आई 3/2 PL square upon BD square. Maximum axial stress होगा P divided by area, वो एरिया जिस पर हमारा कंसनट्रेटेड लोड, जिस पर हमारा डायरेक्ट स्ट्रेसेस, जिस पर हमारा एक्सियल फोर्स लगा हुआ है। तो एक्सियल फोर्स के कारण डायरेक्ट स्ट्रेसेस होती है P divided by V divided by perpendicular area, और परपेंडिकुलर एरिया होगा B into D। जब दोनों स्ट्रेसेस को इक्वल किया जाएगा तो L by D का रेशियो आ रहा है 2/3। हमारा आंसर होगा B। Next question है, how many constraint are there in free rotation support used in a planar system. Free rotation support used in a planar system. Planar system में फ्री रोटेशन सपोर्ट का मतलब यह है कि रोटेशन को अलाउ किया हुआ है, और वो सपोर्ट जिसमें हमने रोटेशन को अलाउ किया गया है वो होता है हमारा हिंज सपोर्ट। और हिंज सपोर्ट में दो टाइप की रिएक्शन जनरेट होती है, एक तो होती है एक्स डायरेक्शन में और एक होगी वाई डायरेक्शन में। जैसे यहाँ पर ये हिंज सपोर्ट है तो यहाँ पर एक रिएक्शन जनरेट होगी RY और इस डायरेक्शन में जनरेट होगी RX। तो number of total reaction develop is equal to B 2। Next question है, straight wire 50 metre long is subjected to tensile stress of 2000 kilogram force per centimetre square. Elastic modulus is 1.5 into 10 की power 6 kilogram force per centimetre square. Coefficient of linear expansion for the material is 16.66 into 10 की power minus 6 per degree Fahrenheit. The temperature change to produce same elongation as due to 2000 kilogram force per centimeter square tensile stress in the material is. Question में दिया हुआ है, क्वेश्चन में वो टेम्परेचर पूछा है जिसकी वजह से deflection 2000 kilogram force per centimetre square stress के कारण जो डिफ्लेक्शन हो रहा है वो डिफ्लेक्शन सेम होगा। तो स्ट्रेस के कारण जो डिफ्लेक्शन होता है उसकी वैल्यू है सिग्मा एल अपॉन ई, और टेम्परेचर चेंज के कारण जो डिफ्लेक्शन होगा उसकी वैल्यू है एल अल्फा डेल्टा टी। जब हम डेल्टा को इक्वल करेंगे तो हमारा टेम्परेचर की वैल्यू आ जाएगी 80.03 फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a timber beam of rectangular section 100 into 50 mm is simply supported at the ends and has a 30 mm into 10 mm steel strip securely fixed to the top surface as shown in figure. The centroid of the equivalent timber beam in this case from the top surface. Question में एक कंपोजिट बीम गिवन है जिसमें टिम्बर सेक्शन के ऊपर स्टील वाली स्ट्रिप लगाई हुई है। जब अगर हमें इस तरह के सेक्शन को एनालाइज करना होता है तो हमें इक्विवेलेंट सेक्शन बनाना होता है, या तो हम टिम्बर को इक्विवेलेंट स्टील में कन्वर्ट कर लें या स्टील को इक्विवेलेंट टिम्बर में कन्वर्ट कर लें। क्वेश्चन में इक्विवेलेंट टिम्बर बीम का सेंट्रोइड पूछा है तो हमें स्टील को टिम्बर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। स्टील को टिम्बर में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास वैल्यू है मॉड्यूलर रेशियो की। मॉड्यूलर रेशियो होता है modulus elasticity of steel divided by modulus elasticity of concrete. तो स्टील को इक्विवेलेंट टिम्बर सेक्शन में कन्वर्ट करने के लिए स्टील की विड्थ को m times increase कर दिया जाएगा। अब ये 600 mm mm width and 10 mm depth का टिम्बर में कन्वर्ट हो चुका है। इसका मतलब ये है कि 30 mm width and 10 mm depth का स्टील स्ट्रिप ली जाए या फिर 60 mm विड्थ और 10 mm डेप्थ की फुट टिम्बर लिया जाए तो दोनों का बेंडिंग में बिहेवियर सेम होगा। तो ये यहाँ पर फिगर में हमारे 100 mm डेप्थ एंड 50 mm का पहले से टिम्बर अवेलेबल था और उसके ऊपर जब हमने स्टील को कन्वर्ट किया टिम्बर में तो 600 विड्थ एंड 10 mm डेप्थ का टिम्बर बना और ये हमारा इक्विवेलेंट जो सेक्शन है वो टी बीम बन चुका है। नाउ अब हमें इसमें सेंट्रोइड फाइंड आउट करना है। तो सेंट्रोइड फाइंड आउट करने के लिए हम फॉर्मूला लगाएंगे A1 Y1 plus A2 Y2 divided by A1 plus A2। A1 है हमारा 600 इंटू 10, Y1 होगी एक्सट्रीम फाइबर से A1 area की डिस्टेंस, तो उसकी वैल्यू आएगी 5। सेकंड वाला एरिया है 100 इंटू 50 इंटू 10, तो हो गई हमारी extreme depth of the equivalent timber section plus 50 mm जो एरिया 2 का सेंट्रोइड जहाँ से लाई कर रहा है। तो वैल्यू जब इसको सोल्व किया जाएगा तो y की वैल्यू आ रही है 30 mm, तो हमारा आंसर होगा यहाँ पर B। 13th question, bending moment distribution in a built up beam is shown in the figure below. The shear force distribution in the beam represented by। हमें यहाँ पर एक बेंडिंग मोमेंट डायग्राम गिवन है और हमें ऑप्शन में से इसके लिए shear force diagram को फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले ये देखा जाएगा ये बेंडिंग मोमेंट डायग्राम किस तरह के बीम का है। तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम को देखकर ये पता चल रहा है कि इसके ए सपोर्ट और ई सपोर्ट पर मोमेंट जनरेट हो रहे हैं और वो सपोर्ट जहाँ पर मोमेंट जनरेट होते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि सपोर्ट हमारा फिक्स है। तो इसका मतलब है कि ए और ई सपोर्ट हमारे फिक्स्ड हैं। सेकेंड चीज़ ये है, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम लीनियर है। लीनियर बेंडिंग मोमेंट डायग्राम तभी मिलता है जब बीम के ऊपर कोई कंसनट्रेटेड लोड या पॉइंट लोड लगा हुआ हो। थर्ड चीज़ ये है कि मैक्सिमम पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू आ रही है सी पर। जब कंसनट्रेटेड लोड किसी भी बीम पर लगा हुआ तो कंसनट्रेटेड लोड के नीचे ही मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू आती है। इसका मतलब जो कंसनट्रेटेड लोड लगा है वो लगा हुआ है सी वाले पॉइंट पर और माना कि उसकी वैल्यू है पी। अब सी वाला पॉइंट हमारा मिड पॉइंट है, तो अगर कंसनट्रेटेड लोड मिड पॉइंट पर लगा हुआ है तो दोनों डायरेक्शन में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब P/2 and P/2। अब इसका shear force diagram बनाएंगे तो shear force diagram के लिए अगर हमने यहाँ से सेक्शन लिया, सेक्शन से अगर हमने देखना स्टार्ट किया तो हमें पता चलेगा कि सेक्शन के लेफ्ट हैंड साइड पर जो shear force की वैल्यू है वो हमारे साइन कन्वेंशंस के अकॉर्डिंग पॉजिटिव है। तो ए वाले पॉइंट पर सेक्शन shear force की वैल्यू आएगी पॉजिटिव। अब हम सेक्शन के राइट हैंड साइड देखते हैं तो जो P/2 लग रहा है वो अपवर्ड लग रहा है और सेक्शन के राइट हैंड साइड अगर shear force downward लगता है तो हम उसको पॉजिटिव लेते हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है उसमें ए पर तो पॉजिटिव शेयर फोर्स है और ई पर नेगेटिव शेयर फोर्स है। बी और डी वाले ऑप्शन हमारे नहीं होंगे क्योंकि बी वाले में शेयर फोर्स यूनिफॉर्म है और डी वाले में शेयर फोर्स ट्रायंगुलर है। ट्रायंगुलर शेयर फोर्स तभी आएगा जब बीम पर कोई यूडीएल लगा हो। तो हमारे पास अब ऑप्शन बचे A and C. C option हमारा इसलिए नहीं होगा क्योंकि शेयर फोर्स तभी लीनियर आता है जब यूडीएल लगा हो। तो हमारा ऑप्शन हो गया A. Maximum allowable shear stress in a section is 100 kg per centimeter square. If bar is subjected to tensile force of 5000 kg and if the section is square shaped, what will be the dimension of sides of square? Given question में एक स्क्वायर शेप्ड का सेक्शन गिवन है जिस पर टेंसाइल फोर्स की वैल्यू लगी हुई है 5000 किलोग्राम और सेक्शन की maximum allowable shear stress given है। तो हमें सेक्शन की डायमेंशंस फाइंड आउट करनी है। तो माना कि सेक्शन की डायमेंशन है ए मीटर और स्क्वायर शेप है तो उसकी डेप्थ भी होगी ए, तो जो एरिया हो जाएगा वो होगा ए स्क्वायर। तो due to the tensile force tensile stress की वैल्यू होगी 5000 डिवाइडेड बाई ए स्क्वायर। अब किसी डायरेक्शन में अगर मैक्सिमम टेंशन फोर्स लगा हुआ है तो उसके कारण जनरेटेड मैक्सिमम शेयर फोर्स की वैल्यू होगी sigma 1 minus sigma 2 by 2। Sigma 1 एक डायरेक्शन में तो स्ट्रेसेस आ रही है लेकिन दूसरी डायरेक्शन में स्ट्रेसेस की वैल्यू 0 है, तो टाउ की वैल्यू हो जाएगी 5000 divided by A square into 2। अब इस मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस को अगर हम अलाउेबल शेयर स्ट्रेस के इक्वल करेंगे तो हमें डायमेंशन की वैल्यू मिल जाएगी और डायमेंशन की वैल्यू है 5 centimetre. 17. In a fixed beam carrying a uniformly distributed load W over the whole span, 2 points of contraflexure occurs. They are equidistant from the center of span and this distance is equal to. Question में दिया हुआ है कि एक फिक्स बीम पर यदि UDL लगा दिया जाए तो उसकी वजह से दो पॉइंट्स ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर मिलेंगे, तो उन कॉन्ट्राफ्लेक्सर्स की डिस्टेंस मिड पॉइंट से इक्वल होगी और उन डिस्टेंस को हमें बताना है। तो यहाँ पर दिए हुए डायग्राम में यूडीएल के फिक्स बीम पर यूडीएल लगाने के कारण जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनता है उसमें सपोर्ट्स पर नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट आते हैं और वो बेंडिंग मोमेंट रिड्यूस होते होते जब तक मिड स्पान की तरफ आते हैं तो वो पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट हो जाते हैं। तो जब नेगेटिव से पॉजिटिव में जो बेंडिंग मोमेंट अपना साइन चेंज करता है उसे पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर बोला जाता है। तो गिवन फिगर में पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्सर की डिस्टेंस मिड पॉइंट से L/2 √3 पर है, जो कि हमारा ऑप्शन है C। 19th question, two bar of different material are of same size and are subjected to same tensile force. If the bars have unit elongation in the ratio of 4:7, then the ratio of modulus of elasticity of the two material is. Question में दो डिफरेंट मटेरियल की बार गिवन है जिनकी साइज एंड जो और उन पर जो लोड लग रहा है वो सेम है, मतलब साइज सेम है तो इसका मतलब ये होगा उनकी लेंथ सेम है और एरिया भी सेम है और लोड की वैल्यू सेम है, तो हमारे पास P की वैल्यू भी सेम आएगी।
अब क्वेश्चन में गिवन है कि दोनों के मटेरियल डिफरेंट है, तो मटेरियल डिफरेंट होने का मतलब है उन दोनों की मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी भी डिफरेंट होगी। जब हम PL एक कांस्टेंट को हटा देंगे तो हमारा delta L is inversely proportional to E आएगा, और हमें डेल्टा दोनों के बीच में जो इलोंगेशंस हैं उनका रेशियो गिवन है, तो delta L1 divided by delta L2 is equal to E2 by E1। Delta L1 by delta L2 का जो रेशियो है वो हमें गिवन है, वो होगा 4:7, और जो डेल्टा L1 और डेल्टा L2 का रेशियो होगा उसके अपोजिट में उनका मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी का रेशियो होगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा कि अगर दोनों के बीच के डेल्टा का रेशियो है 4/7 तो उनके मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी का रेशियो हो जाएगा 7/4। तो आंसर is D. यहाँ पर कोई भी ऑप्शन मैच नहीं हो रहा है तो इसका आंसर होगा D. Next question, a solid metal bar of uniform diameter D and length is hung vertically from a ceiling. If the density of material of the bar is rho and the modulus of elasticity is E, then the total elongation of bar due to its own weight. यहाँ पर एक रॉड गिवन है जिसकी डायमीटर D है और लेंथ L है, वो सीलिंग से फ्रीली सस्पेंडेड है और उस पर कोई एक्स्ट्रा फोर्स नहीं लगा हुआ है। तो इस पर दिया हुआ है कि सेल्फ वेट के कारण जो डिफॉर्मेशन होगा उसकी वैल्यू रो के रेस्पेक्ट में, मतलब डेंसिटी के रेस्पेक्ट में हमें बतानी है। तो सेल्फ वेट के कारण जो इलोंगेशन होता है उसकी वैल्यू WL/2A ही होती है, जो कि W के किलोन्यूटन का अगर लोड लगा दिया जाएगा तो उसके कंपैरिजन में डिफॉर्मेशन होगा उसकी हाफ होगी। अब W हमारा वेट है, वेट को हम डेंसिटी इंटू the volume में कन्वर्ट करके रख सकते हैं। वॉल्यूम होगा हमारा एरिया इंटू लेंथ। तो जब W को रो ए एल रखा जाएगा तो वैल्यू हमारे पास एंड में आएगी delta is equal to rho L square upon 2E, और ये हमारा ऑप्शन है B. Question 22, a solid circular shaft has been subjected to a pure torsion moment. The ratio of maximum shear stress to maximum normal stress at any point would be. Question में गिवन है कि एक सर्कुलर शाफ्ट है जिस पे प्योर टॉर्शन लगा हुआ है, प्योर टॉर्शन के कारण मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस जो जनरेट होगी और जो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस जनरेट होगी उन दोनों का रेशियो फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर कंबाइंड बेंडिंग और टॉर्शन के कारण जो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस जनरेट होती है उसकी वैल्यू है 16 pi d cube upon m plus under root m square plus t square, और मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस की वैल्यू होगी 16 pi d cube m square plus t square. यहाँ पर हमारे प्योर टॉर्शन है तो मतलब बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू 0 होगी। क्वेश्चन में दिया हुआ है प्योर टॉर्शन, तो इसका मतलब है बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू 0 होगी। जब बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू को 0 पुट किया जाएगा तो हमारी मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस की वैल्यू आएगी 16 अपॉन पाई डी क्यूब और मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस की वैल्यू आ जाएगी 16 अपॉन पाई डी क्यूब। तो जब दोनों का रेशियो निकाला जाएगा तो रेशियो आएगा हमारा 1:1। इस Question number 23, a rigid bar shown in the figure is hinged at A and is supported by a rod at B and carries a load. The resistive force in the rod is. एक सिस्टम गिवन है जिसमें AC एक बीम है जिसको B वाले पॉइंट से एक रोड से सपोर्टेड किया गया है और A वाला पॉइंट हमारा हिंज पॉइंट है और C वाला पॉइंट हमारा फ्री है। तो हमें जो जिस रोड से B वाले पॉइंट पर कनेक्टेड है उस रोड में रेजिस्टिव फोर्स निकालना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, हम B वाले पॉइंट को यहाँ से कट करेंगे। कट करने के बाद में जो फ्री बॉडी डायग्राम बनेगा तो उसमें हमने B वाली रोड में जो फोर्स आ रहा है उसको R से शो किया। नाउ अब अगर हमें R को फाइंड आउट करना है तो यहाँ पर A वाले पॉइंट के अबाउट अगर समेशन ऑफ मोमेंट को जीरो किया जाए तो C वाले पॉइंट पर जो W लग रहा है उसकी वजह से A वाले पॉइंट पर मोमेंट आएगा W into L और उसकी डायरेक्शन होगी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। B वाले पॉइंट पर जो रिएक्शन आ रही है रोड के अंदर उसकी वजह से A वाले पॉइंट पर जो मोमेंट जनरेट होगा उसकी वैल्यू होगी R into L by 2 और डायरेक्शन होगी एंटी क्लॉकवाइज। जब दोनों मोमेंट को इक्वल किया जाएगा तो R की वैल्यू आएगी 2W। तो यहाँ पर आंसर होगा D। Question number 27. A prop cantilever of uniform flexural rigidity is loaded as shown in given figure. The bending moment at the fixed end is. दिए हुए फिगर में C वाले पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट लगा हुआ है और उसकी वजह से A वाले पॉइंट पर जनरेटेड बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। यहाँ पर इस डायग्राम में देखकर हमें ये पता चल रहा है कि BC portion में C वाले पॉइंट के अलावा कोई एक्स्ट्रा फोर्स नहीं है, तो ये वाला बेंडिंग मोमेंट B point पर डायरेक्टली ट्रांसफ़र हो जाएगा। अब ये एक स्टैंडर्ड केस है जिसमें अगर हम B वाले पॉइंट पर कोई बेंडिंग मोमेंट लगाते हैं तो वो A वाले पॉइंट पर कैरी ओवर हो जाता है और वो कैरी ओवर जो होगा वो कैरी ओवर होगा हाफ से। मतलब B वाले पॉइंट पर अगर हमने 300 किलो न्यूटन का बेंडिंग मोमेंट लगाया तो A वाले पॉइंट पर वो कैरी ओवर होगा और कैरी ओवर होकर वो होगा 150 किलो न्यूटन और जो डायरेक्शन होगी वो B वाले पॉइंट पर जो लग रहे हैं बेंडिंग मोमेंट की डायरेक्शन के ही इक्वल होगी। तो जो B वाले पॉइंट पर जो बेंडिंग मोमेंट लग रहा है वो हमारा हॉगिंग बेंडिंग मोमेंट है। तो जो A पर जो बेंडिंग मोमेंट जनरेट होगा वो भी हमारा हॉगिंग मोमेंट ही जनरेट होगा। तो the answer is C point. B वाले पॉइंट पर जो बेंडिंग मोमेंट लग रहा है वो सैगिंग बेंडिंग मोमेंट होगा, तो A वाले सपोर्ट पर भी जो बेंडिंग मोमेंट ट्रांसफर होगा वो भी सैगिंग ही होगा। तो answer is C, 150 kilonewton metre sagging. Question number 31. In the truss shown below the force in the member AC is.
क्वेश्चन में दिए हुए ट्रस में AC member में फोर्सेस फाइंड आउट करने हैं। तो AC member में फोर्सेस फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास दो मेथड है। एक होता है मेथड ऑफ जॉइंट और एक होता है method of section. Method of joint में हम एवरी जॉइंट पर इक्विलिब्रियम कंडीशंस लिखेंगे और मेंबर्स को सोल्व करते जाएंगे। मेथड ऑफ सेक्शन में हम गिवन ट्रस को इस तरीके से कट करेंगे कि हमारे पास अननोन सिर्फ वही मेंबर बचे जिसमें हमें फोर्स फाइंड आउट करना है। तो जब जिन क्वेश्चंस में किसी पर्टिकुलर मेंबर में फोर्स फाइंड आउट करना होता है तो हम मेथड ऑफ सेक्शन यूज़ करते हैं। तो गिवन क्वेश्चन में सबसे पहले मैं ऐसी मेंबर में फोर्स निकालने के लिए हम reaction at A, reaction and E को फाइंड आउट कर लेंगे। तो रिएक्शन एट RA की वैल्यू आई 8.75 टन। अब जब सेक्शन को इस तरीके से कट किया कि सेक्शन में तीन मेंबर कट हुए, member AC, member BD, member BC। तो member BD and member BC तो B वाले पॉइंट से पास हो रहे हैं। ओनली मेंबर AC एक ऐसा मेंबर बचा है जिसका मोमेंट B वाले पॉइंट पर आएगा। तो यदि हम B वाले पॉइंट पर समेशन ऑफ मोमेंट को जीरो करेंगे तो हमारे पास सिर्फ एक ही अननोन बचेगा, AC। तो यहाँ पर जब B point के अबाउट समेशन ऑफ मोमेंट को जीरो किया तो PAC into 2 tan 60 is equal to RA into 2। तो PAC की value I 8.75 under root T ton in question number 32. A simply supported beam carries a varying load from 0 at one end and W at the other end. If the length of the beam is A, the shear force will be 0 at a distance x from least loaded point where x is. तो यहाँ पर एक सिंपली सपोर्टेड बीम पे वेराइंग लोड लगा हुआ है जिस पर A वाले पॉइंट पे इंटेंसिटी है W kilometre per metre and B वाले पॉइंट पे इंटेंसिटी लोड इंटेंसिटी 0 है। तो क्वेश्चन में गिवन है कि बी वाले पॉइंट से एक्स डिस्टेंस पर एक सेक्शन है, उस सेक्शन पर अगर शेयर फोर्स की वैल्यू 0 होगी तो एक्स की वैल्यू क्या है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें रिएक्शंस को फाइंड आउट करना पड़ेगा, then हमें एक्स वाले सेक्शन पर जो लोड की इंटेंसिटी है उसको फाइंड आउट करना पड़ेगा। उसके बाद में एक्स सेक्शन पर हम शेयर फोर्स की वैल्यू लिखेंगे, उस वैल्यू को 0 के आगे जब पुट करेंगे तो हमें उस एक्स की वैल्यू मिल जाएगी जिस पर ये शेयर फोर्स 0 होगा। तो सबसे पहले रिएक्शन की जो वैल्यू आएगी वो आएगी RA plus RB is equal to होगा टोटल लोड, और बी वाले पॉइंट के अबाउट अगर हमने समेशन ऑफ मोमेंट को 0 किया है तो RA की वैल्यू आई है WA by 3। RA की वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए टोटल लोड में से RA की वैल्यू को जब माइनस किया तो हमारे पास RB की वैल्यू आई WA by 6। अब हमें अगर एक्स वाले सेक्शन पर शेयर फोर्स फाइंड आउट करना है तो उसके लिए एक्स सेक्शन पर इंटेंसिटी ऑफ लोड निकाला जाएगा, उसके लिए ट्रायंगल प्रॉपर्टी को यूज़ किया जाएगा। तो बी वाले पॉइंट पर जो थीटा है उस थीटा को शॉर्ट वाला ट्रायंगल जो कि बी एक्स और टी से मिलके बना है और लॉन्ग वाला ट्रायंगल और जो कि बी ए और डब्ल्यू किलोन्यूटन की इंटेंसिटी से बना है उस पर थीटा को इक्वल किया तो A by W is equal to X by T।
तो एक्स सेक्शन पर लोड की इंटेंसिटी आ गई WX upon A। अब एक्स सेक्शन पर अगर शेयर फोर्स की वैल्यू लिखी जाएगी तो शेयर फोर्स हमारा होता है कि summation of forces either left और राइट ऑफ the section. तो यहाँ पर हम राइट ऑफ the section तो शेयर फोर्स की वैल्यू लिखेंगे। तो राइट ऑफ the section पर हमारे पास दो तरह के फोर्सेज हैं, एक तो रिएक्शन एट RB, एक वेराइंग लोड है जो जिसकी इंटेंसिटी बी पर 0 है और टी पर बी पर 0 है और टी पर हमारी इंटेंसिटी होगी WX upon A। तो जब समेशन ऑफ फोर्सेस किया तो समेशन ऑफ फोर्सेस को इक्वल टू 0 करने पर हमारे पास x की वैल्यू आई है a divided by √3। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा C। Question number 33, the correct bending moment diagram for the column is. Question में एक डायग्राम गिवन है, उसके लिए bending moment diagram find out करना है। सबसे पहले बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाने के लिए हमें reaction at A point find out करना पड़ेगा। रिएक्शन एट ए फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो रिएक्शन एट ए निकालने के लिए बी पॉइंट के अबाउट यदि मोमेंट्स को जीरो किया जाएगा तो ए पर जो रिएक्शन की वैल्यू आई है वो आई है P/2। अब हम दो पॉइंट्स पर मोमेंट की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे और उनको ऑप्शन से कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले बी वाले सबसे पहले उस पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट निकालेंगे जिस पर पॉइंट लोड लगा हुआ है, कंसनट्रेटेड पॉइंट लोड लगा हुआ है। तो वहाँ पर बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू अगर फाइंड आउट की तो वो होगी bending moment at D is equal to HA into L/2, तो उसकी वैल्यू PL/2 और वो है हॉगिंग। अब ऑप्शन से हमारे डी वाले पॉइंट पर PL/4 value सिर्फ सी और डी ऑप्शन की आ रही है, मतलब ए और बी हमारे अब एलिमिनेट हो चुके हैं। अब सी और डी में से करेक्ट आंसर चूज़ करने के लिए हमें सी वाले पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो सी वाले पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट फाइंड आउट करने के लिए सी वाले पॉइंट पर bending moment reaction at A and D point पर लग रहे कंसनट्रेटेड लोड की वजह से आ रहा है, तो दोनों की वजह से बेंडिंग मोमेंट की जब वैल्यू लिखेंगे तो वहाँ पर वैल्यू आई PL/2 और वो आई है एंटी क्लॉकवाइज। अब दोनों ऑप्शन में से हमारा सी ऐसा ऑप्शन है जिस पर सी वाले पॉइंट पर PL/2 है और डी वाले पर PL/4 है, तो डी वाला एलिमिनेट हुआ, तो हमारा आंसर है C। A cantilever beam is shown in figure. Find the magnitude and direction of moment to be applied at free end for zero vertical deflection. Question में एक कैंटिलीवर बीम गिवन है जिसके फ्री एंड पर 9 किलो न्यूटन का लोड लगा हुआ है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि फ्री एंड पर ऐसा कितने मैग्नीट्यूड का बेंडिंग मोमेंट लगाया जाए जिसकी वजह से फ्री एंड पर टोटल डिफ्लेक्शन की वैल्यू ज़ीरो हो जाए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, 9 किलो न्यूटन की वजह से जो डिफ्लेक्शन आ रहा है डाउनवर्ड, उस डिफ्लेक्शन को मोमेंट की वजह से जो डिफ्लेक्शन आएगा अपवर्ड उसके इक्वल कर दिया जाएगा। तो तो लोड मोमेंट की वजह से, कंसनट्रेटेड लोड की वजह से जो डिफ्लेक्शन आता है उसकी वैल्यू होती है WL cube upon 3 EI, और मोमेंट की वजह से जो डिफ्लेक्शन होता है उसकी वैल्यू होती है WL square upon 2 EI। तो जब दोनों को हमने इक्वल किया तो एम की value I 12 kilo newton in the clockwise direction. Clockwise direction इसलिए आई है कि 9 किलो न्यूटन की वजह से जो डिफ्लेक्शन आएगा वो आएगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में। हमें डाउनवर्ड डिफ्लेक्शन को ज़ीरो करने के लिए अपवर्ड डायरेक्शन में कोई फोर्स, कोई मोमेंट लगाना पड़ेगा। जब अपवर्ड डायरेक्शन में मोमेंट लगेगा तो उसकी डायरेक्शन क्लॉकवाइज होगी। तो हमारा आंसर है सी। अब यहाँ पर सी और डी दो ऑप्शन दिए हुए हैं, तो यहाँ पर ये देखने वाली बात है कि 12 किलो न्यूटन के अलावा हम डायरेक्शंस पर भी ध्यान दें कि एंटी क्लॉकवाइज होगा या क्लॉकवाइज होगा। Question number 37. If a point load acting at the mid span of a fixed beam of uniform section produces fixed end moment 60 kN meter, then the same load spread uniformly over the entire span will produce fixed end moment equal to. Question में एक कंसनट्रेटेड लोड W लगा हुआ है फिक्स बीम पे, उसके कारण फिक्स बीम के एंड पॉइंट्स पर 60 किलोन्यूटन मीटर का फिक्स एंड मोमेंट जनरेट हो रहा है। तो क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि ये कंसनट्रेटेड लोड अगर फिक्स बीम पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए तो उसकी वजह से जनरेटेड फिक्स एंड मोमेंट क्या होगा। तो सबसे पहले हम लोड W को फाइंड आउट करेंगे। तो जब concentrated load fix beam पर मिड स्पान पर लगता है तो उसकी वजह से जनरेटेड फिक्स एंड मोमेंट की वैल्यू होती है WL/8। तो WL/8 को जब हम 60 के इक्वल करेंगे तो W की वैल्यू हमारी आई 480 divided by L kilo newton. अब अगर इस लोड को बीम पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड करना है तो इसको लेंथ से डिवाइड करना पड़ेगा। तो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड की इंटेंसिटी फिक्स बीम में हो गई 480 डिवाइडेड बाई L square. अब यूनिफॉर्मली फिक्स बीम पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड के कारण जो फिक्स एंड मोमेंट आता है उसकी वैल्यू होती है WL square by 12। तो जब W की वैल्यू 480 L square यहाँ पर रखेंगे तो एंड में हमारे पास वैल्यू आएगी 40 किलो न्यूटन पर मीटर। अब यहाँ पर कॉन्सेप्ट वाली बात यह है कि जब कंसनट्रेटेड लोड लगता है फिक्स बीम पर तो उसकी वजह से जो फिक्स एंड मोमेंट आते हैं उनकी वैल्यू जब वो लोड यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा फिक्स एंड मोमेंट में उसके कंपेयर, तब जो फिक्स एंड मोमेंट्स आएंगे वो वैल्यू कम होगी in comparison to concentrated load. Question number 14, a rigid bar is supported by a spring as shown in figure. The deflection of the point B will be. Question में एक रिजिड बार गिवन है जो कि ए वाले पॉइंट पर हिंज है और बी बीच में उसको स्प्रिंग से सपोर्टेड किया गया है और बी वाले पॉइंट पर 50 न्यूटन का लोड लगा हुआ है। तो हमें बी वाले पॉइंट पर डिफ्लेक्शन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। बी वाले पॉइंट पर डिफ्लेक्शन की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले हमें उस जॉइंट की डिफ्लेक्शन की वैल्यू फाइंड आउट करनी होगी जिस पर स्प्रिंग से सपोर्टेड है। तो इसके लिए हमें स्प्रिंग में फोर्सेस फाइंड आउट करने पड़ेंगे और उन फोर्सेस की वजह से जो बी स्प्रिंग में डिफ्लेक्शन आ रहा है उसको फाइंड आउट कर लेंगे। उसको फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास स्प्रिंग की स्टीफनेस गिवन है। सबसे पहले स्प्रिंग में फोर्स फाइंड आउट करने के लिए ए वाले पॉइंट के अबाउट मोमेंट लेना पड़ेगा। माना कि स्प्रिंग में रेजिस्टिव फोर्स की वैल्यू are है, तो जब हम ए वाले पॉइंट के अबाउट मोमेंट लेंगे तो उसके बाद उस पर हमें स्प्रिंग पर जो जनरेटेड फोर्स है उसकी वैल्यू मिली 1000 न्यूटन। इस स्प्रिंग के फोर्स की इस 1000 न्यूटन की वजह से स्प्रिंग में जो डिफ्लेक्शन हुआ उसकी वैल्यू है 20 mm और ये एक रिजिड बार है। तो रिजिड बार का मतलब यह है कि जब इस बार का डिफॉर्मेशन होगा तो डिफॉर्मेशन लीनियर डिफॉर्मेशन होगा। इसका मतलब यह है कि स्प्रिंग वाले पॉइंट पर जो डिफ्लेक्शन होगा उसका जस्ट डबल डिफ्लेक्शन होगा बी वाले पॉइंट पर। तो स्प्रिंग वाले पॉइंट पर डिफ्लेक्शन की वैल्यू हमारे पास 20 किलो न्यूटन 20 mm आई है, तो बी वाले पॉइंट पर जो डिफ्लेक्शन होगा वो होगा 40 mm और उसकी डायरेक्शन होगी डाउनवर्ड। तो आंसर होगा यहाँ पर D. Question number 41, the beam shown in given figure has a design bending moment value of. Design bending moment value का मतलब इस बीम में मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट जो भी आ रहा है वो डिज़ाइन बेंडिंग मोमेंट वैल्यू होगा, क्योंकि हम अगर बीम को डिज़ाइन करेंगे तो वो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट के लिए ही की जाएगी। अब इस बीम पर तीन टाइप के लोड हैं। ए पॉइंट पर कंसनट्रेटेड लोड लगा हुआ है 40 किलो न्यूटन, बी पर एक कपल लगा हुआ है 40 किलो न्यूटन मीटर का और नेक्स्ट एंड सी पर 2 किलो न्यूटन मीटर का कपल लगा हुआ है। तो अगर हमें इसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाना है तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। इसका मतलब ये है कि किसी भी स्ट्रक्चर पर सेवरल लोड लगे हुए हैं तो उस स्ट्रक्चर पर उन सभी लोड का इंडिविजुअल का जो इफेक्ट होगा वो टोटल लोड के इक्वल होगा। तो सबसे पहले हम एक एक फोर्सेस को लेकर उसके लिए बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाएंगे और जब अलजेब्रिक सम लेंगे तो हमें टोटल बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू मिल जाएगी। सबसे पहले ए वाले पॉइंट पर जो कंसनट्रेटेड लोड लग रहा है उसकी वजह से जो बेंडिंग मोमेंट का डायग्राम बनेगा उसमें मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू बी वाले पॉइंट पर आई है और वो है 2 किलो न्यूटन मीटर। बी वाले पॉइंट पर लग रहे कपल की वजह से जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम की वैल्यू आएगी उसमें मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू आई है 40 किलो न्यूटन मीटर और वो है sagging. Due to 2 kilo newton metre जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम की वैल्यू आएगी उसकी मैक्सिमम वैल्यू बी वाले पॉइंट पर आई है 2 किलो न्यूटन मीटर। तो यहाँ पर हमें एनालाइज करके इजीली पता चल रहा है कि बी वाला पॉइंट ऐसा है जहाँ पर मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू होगी 4 किलो न्यूटन सैगिंग में से 2 किलो न्यूटन मीटर होगिंग को माइनस करेंगे तो 2 किलो न्यूटन मीटर सैगिंग। तो हमारा ऑप्शन होगा यहाँ पर D. Question number 44, carry over factor CAB for the beam shown in figure is. Carry over factor हमें CAB member के लिए carry over factor find out करना है। कैरी ओवर फैक्टर वो होगा कि अगर मैं हिंज जॉइंट पर अगर कोई मोमेंट लगाता हूँ तो फिक्स वाले सपोर्ट पर उसका जो जिस पोर्शन से जिस फैक्टर से मोमेंट ट्रांसफ़र होता है वो कैरी ओवर फैक्टर होता है। यहाँ पर ए वाले पॉइंट पर अगर मोमेंट अप्लाई किया जाए तो उसकी वजह से ए वाले पॉइंट पर जो रिएक्शन जनरेट हो रही है सबसे पहले वो फाइंड आउट करनी पड़ेगी। वो फाइंड आउट करने के लिए Summation of moment at C को हमने ज़ीरो किया तो ज़ीरो करने पर रिएक्शन एट ए की वैल्यू आई है M/L। Now अब अगर हम बी वाले पॉइंट पर मोमेंट निकालते हैं तो बी वाले पॉइंट पर मोमेंट की इक्वेशन लिखेंगे। तो बी वाले पॉइंट के लेफ्ट हैंड साइड पर जितने भी फोर्सेस हैं उनकी वजह से जो मोमेंट आएगा वो उसका बेंडिंग मोमेंट होगा। तो बी वाले पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू होगी MB plus M minus RA into 2L। उसके बाद में जब सोल्व किया तो MB की वैल्यू आई है एम के इक्वल। तो इसका मतलब ये होगा कि जितना मोमेंट हमने ए से ट्रांसफ़र किया था उतना ही मोमेंट बी पर ट्रांसफ़र हुआ। तो कैरी ओवर फैक्टर की वैल्यू हो गई 1। Question number 45, the bending moment diagram for the beam shown portal frame is. Beam diagram में एक पोर्टल फ्रेम गिवन है, उसके लिए बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाना है। यहाँ पर भी हम प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन यूज़ करेंगे। तो क्या होगा कि सबसे पहले हम बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बना लेंगे यूडीएल के कारण। तो यूडीएल के कारण बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का जो शेप बनेगा वो होगा पैराबोलिक। नेक्स्ट जो बेंडिंग मोमेंट होगा वो होगा जो एंड पॉइंट है उन पर जो मोमेंट आ रहे हैं उनकी वजह से। तो जो उसकी वजह से जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम होगा उसमें ए पॉइंट और दूसरे वाले सपोर्ट पे, जो फर्स्ट वाला सपोर्ट है वो भी हिंज है और दूसरा वाला सपोर्ट है वो भी हिंज है, दोनों पे बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू ज़ीरो होगी। और जब दोनों डायग्राम को सुपर इम्पोज किया जाएगा तो जो हमारा ऑप्शन है वो हो जाएगा C। Question number 47, for the beam system as shown if the deflection at C is 0 then the ratio P by Q is. Question में गिवन है कि दो गिवन फिगर में दो टाइप ऑफ लोड सिस्टम लग रहे हैं। बी पर कंसनट्रेटेड लोड लग रहा है क्यू का अपवर्ड डायरेक्शन में और सी वाले पॉइंट पर कंसनट्रेटेड लोड लग रहा है पी किलोन्यूटन का डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो दोनों फोर्सेस की वजह से जो सी वाले पॉइंट पर डिफ्लेक्शन आएगा वो डिफ्लेक्शन यदि ज़ीरो है तो P by Q ratio find out करना है। तो क्यू वाले लोड की वजह से सी वाले पॉइंट पर जो अपवर्ड डिफ्लेक्शन आ रहा है उसकी वैल्यू आई 5/48 Q into 2 L की cube upon 3 A। Deflection at C due to the P point जो वैल्यू आई है वो आई है P into 2 L cube upon 3 A। जब दोनों डिफ्लेक्शन को इक्वल किया जाएगा तो P by Q का रेशियो आएगा 5/16 and the option is D। Question number 52, a two span beam with a internal hinge is shown below. Conjugate beam corresponding to this beam is. Given beam से कॉन्जुगेट बीम बनाने के लिए हमें पता है कि जहाँ पर फिक्स सपोर्ट होता है वो फ्री हो जाता है और फ्री वाला सपोर्ट फिक्स हो जाता है। उसी के साथ हिंज सपोर्ट को हम रोलर बना देते हैं और रोलर सपोर्ट को हम हिंज बना देते हैं। तो यहाँ गिवन ऑप्शन में डी वाले ऑप्शन में ए वाले सपोर्ट पर हिंज बना हुआ है, जबकि ए वाला जबकि रियल बीम में ए वाला सपोर्ट है वहाँ पर फिक्स सपोर्ट है, तो फिक्स सपोर्ट का हमें फ्री करना था, तो डी वाला ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। अब हमारे पास ऑप्शन बचे हैं ए, बी एंड सी। उसके बाद में देखा जाएगा कि रियल बीम के बी पॉइंट पर हिंज है तो हिंज वाले पॉइंट को रोलर बनाना होगा, और सी वाले पॉइंट पर रोलर है तो रोलर वाले जॉइंट को हिंज बनाना होगा। तो बी और सी ऐसे ऑप्शन है जहाँ पर बी वाले पॉइंट का रियल बीम में भी हिंज है और कॉन्जुगेट बीम में भी हिंज गिवन है, तो बी और सी भी एलिमिनेट हो गए। तो हमारा ऑप्शन होगा, करेक्ट ऑप्शन होगा A. Question number 53, for the truss shown in figure the force in the member QR is. यहाँ पर QR force में मेंबर निकालने के लिए हम मेथड ऑफ सेक्शन he use करेंगे। तो इस तरीके से सेक्शन को कट किया कि ओनली वन, एक ही मेंबर कट हुआ, वो होगा QR। माना कि QR में फोर्स की वैल्यू है F। अब अगर हम T वाले सपोर्ट के अबाउट बेंडिंग मोमेंट का समेशन को ज़ीरो करते हैं तो उसमें दो ही की वजह से मोमेंट आएगा, एक आएगा F की वजह से, एक आएगा P की वजह से, क्योंकि बाकी दोनों मेंबर बी टी वाले पॉइंट्स टी वाले सपोर्ट से पास हो रहे हैं। तो जब मोमेंट लिया जाएगा तो P का मोमेंट आएगा F into L and जब मोमेंट लिया जाएगा तो F वाले का आएगा F into N and P का भी आएगा F into L, पर दोनों की जो डायरेक्शन होगी मोमेंट की वो डिफरेंट होगी। तो F में आया force is equal to P and वो होगा टेंशन में। तो हमारा ऑप्शन है C। A loaded simply supported beam is shown in given figure. CDE is a rigid member. The shear force diagram of the beam is best represented as. Given question में एक सिंपली सपोर्टेड बीम दिया हुआ है जिससे एक रिजिड मेंबर कनेक्टेड है CDE। इसमें CD और DE की डायमेंशन हमें दी हुई है 0.5 और C इस रिजिड मेंबर के E वाले पॉइंट पर एक कंसनट्रेटेड लोड लगा हुआ है 6 किलोन्यूटन। तो इसकी वजह से शेयर फोर्स डायग्राम क्या होगा ये हमें फाइंड आउट करना है। तो ऑप्शन में से अगर हम A वाले पॉइंट पर शेयर फोर्स की वैल्यू देखें तो A वाले पॉइंट पर जो शेयर फोर्स की वैल्यू होगी वो होगी रिएक्शन एट RA, तो B वाले पॉइंट पर जो शेयर फोर्स की वैल्यू होगी वो होगी रिएक्शन एट RB। तो गिवन सिस्टम में से अगर हम reaction at RA and reaction at RB find out कर लेंगे तो हमें करेक्ट शेयर फोर्स मिल जाएगा। तो reaction at RA find out करने के लिए B point के about all the forces of moment, summation of all the moments को जब जीरो किया जाएगा तो रिएक्शन एट RA की वैल्यू आई 2.5 एंड रिएक्शन एट RB की वैल्यू आई 3.5। तो ऑप्शन में से जब चेक किया जाएगा तो बी वाले ऑप्शन पर ए पॉइंट पर शेयर फोर्स की वैल्यू 2.5 है और बी वाले पॉइंट पर शेयर फोर्स की वैल्यू 3.5 है। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा B।
Question number 56, a cantilever beam as shown in figure is subjected to end moment M0. What is the deflection at free end? Given question में हमें कैंटिलीवर बीम दिया हुआ है जिसमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज हो रहा है और फ्री एंड पर अगर M0 लगा हुआ है तो उसकी वजह से फ्री एंड पर डिफ्लेक्शन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को एरिया मोमेंट मेथड से सोल्व किया जाता है। एरिया मोमेंट मेथड में M upon EI diagram का अगर मोमेंट हम फ्री एंड के अलोंग लेंगे तो हमें फ्री एंड पर डिफ्लेक्शन की वैल्यू मिल जाएगी। तो सबसे पहले वाली टर्म में m upon 2EI into the 4, तो एरिया हो गया फर्स्ट वाले का और उसकी डिस्टेंस फ्री एंड से हो जाएगी 4 plus half, 4 plus 2 metre. And next वाला जो एरिया है उसका नेक्स्ट वाला जो डायग्राम है उसका एरिया होगा M naught upon EI into 4 into the 2। Deflection की value I 20 M naught upon EI। 1 a line of true length 500 meter when measured by a 20 meter tape is reported to be 502 meter long. The correct length of the tape is। Question में हमें किसी लेंथ की, किसी लाइन की ट्रू लेंथ गिवन है जो कि है 500 मीटर और टेप की नॉमिनल लेंथ गिवन है जो कि है 20 मीटर। नॉमिनल लेंथ वो होती है जिस लेंथ के लिए टेप को बनाया जाता है। अब ये दिया गया है कि टेप, अब एक्चुअल लेंथ ऑफ टेप से अगर हम उसी 500 मीटर वाली लेंथ को मेज़र करेंगे तो वो हमारी 502 आई है। तो हमें correct length of tape find out करनी है जो एट प्रेजेंट टाइम पर टेप की लेंथ है। तो एक रिलेशन होता है कि correct length of a line into the nominal length of the tape is equal to actual length of tape into the measured length. Correct length of the line, जो लेंथ लाइन की करेक्ट लेंथ है उसका multiplication nominal length of the tape, nominal length of the tape का मतलब है जिस लेंथ के लिए टेप को बनाया गया है वो multiplication actual length of the tape, जो टेप की एट प्रेजेंट टाइम पर लेंथ है उसके मल्टीप्लिकेशन का मेजर्ड लेंथ जो टेप ने अभी मेजर्ड किया है वो कांस्टेंट होता है। तो इससे जब हम इसको जब हम सोल्व करेंगे तो उससे लेंथ आएगी, एक्चुअल लेंथ ऑफ टेप आएगी 19.92 metre. The option is A. Question number 66. If the distance between the instrument station and staff station is 1 kilometer, the correction for the refraction is in m is. The correction for the refraction का फॉर्मूला होता है CR is equal to plus 0.0111D 112 D square. यहाँ पर D की वैल्यू किलोमीटर में है और करेक्शन की वैल्यू मीटर में आएगी। तो जब वैल्यूज़ को पुट किया जाएगा तो CR की वैल्यू आएगी C। Question number 70. A rectangular plot of 16 kilometer square in area is shown on map by a similar rectangular area of 1 centimeter square. RF of the scale to measure a distance of 40 kilometer will be. Question में दिया हुआ है कि जो प्लॉट का एरिया है एक्चुअल वो 16 किलोमीटर स्क्वायर है और उसे मैप में 1 सेंटीमीटर स्क्वायर से शो किया गया है। फर्दर क्वेश्चन में पूछा है कि हमें RF बतानी है, रिड्यूस फैक्टर बताना है कि अगर हम 40 किलोमीटर डिस्टेंस को साइड पर मेज़र करेंगे तो उसको किस RF से रिड्यूस करके हम मैप पर बनाएंगे। तो रिड्यूस फैक्टर हमारा वो होगा कि रिड्यूस फैक्टर हमारा रेशियो होता है मैप पर जो मैप पर जो हमारी डायमेंशन है divided by actual dimension in the field, इसका जो रेशियो होगा वो हमें RF देगा। और अब अभी यहाँ पर हमें मैप पर जो डायमेंशन दी हुई है वो एरिया है और फील्ड वाली डायमेंशन भी एरिया की दी हुई है, लेकिन क्वेश्चन में पूछा है हमें लेंथ वाली डायमेंशन के लिए। तो सबसे पहले जो हम RF निकालेंगे उस RF का अंडर रूट करने के बाद में जो हमारे पास डायमेंशन आएगी वो होगी हमारी लेंथ के लिए। तो 1 सेंटीमीटर हमारी मैप वाली डायमेंशन है डिवाइडेड बाई 16 किलोमीटर को अब सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया जाएगा और उसका जब अंडर रूट लेने के बाद में RF की वैल्यू आई है 1 डिवाइडेड बाई 4 lakh, जो कि अब लेंथ के लिए होगी। तो the correct answer is B. Question number 74, which of the following instrument is used for setting out right angle? तो यहाँ पर right angle setting for the setting out right angle prism square का यूज़ होता है। क्लिनोमीटर का यूज़ ग्रेडियंट के लिए किया जाता है। Question number 82, tilt of the staff in the tacheometric survey increases the intercept if it is. The options are away from the telescope pointing up the hill, B option towards the telescope pointing up the hill, C option away from the telescope pointing down the hill and D none of the above. तो क्वेश्चन में गिवन है कौन सी वाली कंडीशन में हमारा स्टाफ रीडिंग इंक्रीज होगी। तो हमारे पास तीन कंडीशंस गिवन है। फर्स्ट कंडीशन ये है कि स्टाफ रखा हुआ है अप हिल पर और staff away from the telescope, मतलब जो थियोडोलाइट का टेलीस्कोप है उससे स्टाफ दूर की तरफ जा रहा है। सेकंड वाला ऑप्शन ये है कि स्टाफ अभी भी अप हिल पर रखा हुआ है लेकिन अब जो स्टाफ है वो टेलीस्कोप की तरफ आ रहा है। तीसरा वाला ऑप्शन ये है कि अब टेलीस्कोप अप हिल पर है और स्टाफ डाउन हिल पर है, लेकिन जो स्टाफ है वो टेलीस्कोप से दूर की तरफ जा रहा है। तो तीनों केसेस में अगर हम एनालाइज करें तो फर्स्ट वाला केस जो है कि अगर स्टाफ अप हिल पर रखा हुआ है और स्टाफ टेलीस्कोप से दूर की तरफ जा रहा है तो उस केस में बी वाला पॉइंट हमारा बी डैश पे पहुंच रहा है, मतलब यहाँ पर स्टाफ इंटरसेप्ट इंक्रीज हो रहा है। लेकिन बाकी दोनों केसेस में अगर हम देखेंगे तो बी जब बी डैश की तरफ जाएगा तो स्टाफ इंटरसेप्ट रिड्यूस होगा। इसी तरीके से जो सी वाला है उसमें भी बी जब बी डैश पर जाएगा तो स्टाफ इंटरसेप्ट रिड्यूस होगा। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन होगा करेक्ट ए कि अगर स्टाफ हमारा अप हिल पर रखा हुआ है और स्टाफ टेलीस्कोप से दूर की तरफ जाएगा तो इंटरसेप्ट हमारा इंक्रीज होगा। Question number 88, the relationship between the length and radius of an ideal transition curve is given by. <clears throat> तो ट्रांजिशन कर्व की लेंथ रेडियस की इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी, तो इसका आंसर होगा सी।